नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं Tech Guide. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं jio fiber के बारे में और आप में से काफ़ी लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि जैसे ही मैं jio fiber का कनेक्शन अपने घर पे लगवाता हूं तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ज़ीरो से लेकर के एंड टू एंड तक बताऊंगा कि मैंने अप्लाई कैसे किया, क्या-क्या प्रॉब्लम आई थी मुझे, साथ ही साथ दोस्तों कितना पैसा मुझे देना पड़ा। इसके अलावा दोस्तों मैंने ये भी पूछा कि रिफंडेबल Policy क्या है नहीं है, वायर की क्वालिटी कैसी मुझे मिली, जो टेक्नीशियंस आए थे मेरे घर पे उनका ओवरऑल एक्सपीरियंस मेरे साथ कैसा रहा, फीडबैक, ये सब सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और स्टेप बाय स्टेप गाइड भी करूंगा ताकि अगर आपने लगवाया है या लगवाने का सोच रहे तो सारी चीज़ आपको ट्रांसपेरेंसी के साथ पता रहे। और इस वीडियो के लिए आप में से काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट किया था तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप एक लाइक ज़रूर करोगे इस वीडियो को और अगर चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि अपॉइंटमेंट मैंने बुक कैसे किया था। तो यार ये तो ऑफर कुछ दिन पहले आ चुका था, लगभग I think दो तीन महीने पहले कि jio का बहुत ही अच्छा प्लान आ चुका है। तो हमने भी इंटरनेट पे सर्च किया बट मेरे लोकेलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं था। मैं जब भी ट्राई करता था ऑनलाइन जा करके कमिंग टू सून, मतलब coming soon to your area, ऐसा करके मुझे मैसेज आता था। तो मुझे कैसे पता चला कि यार सच में मेरे एरिया में jio कनेक्शन का आ चुका है और मैं अपने लोकेलिटी में, जैसा उन्होंने बताया कि मैंने पहला कनेक्शन लिया है अपने लोकेलिटी में, मतलब जिस एरिया में मैं डिस्ट्रिक्ट में रहता हूँ मेरा सबसे पहला कनेक्शन है। तो इस बात की मुझे खुशी भी है और इसके लिए मैंने कैसे अप्रोच किया वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ लोग अगर आप इंटरनेट पे जा करके अपना नंबर ये सब दे करके करोगे तो शायद से आपको भी दिखाएगा coming to your area soon इस तरीके से। बट मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि अगर आप जिस एरिया में भी रहते हैं, अगर आपके पोल में कुछ इस तरीके का वायर लगा हुआ है और कुछ ऐसा टाइप का आपको अगर बॉक्स दिख रहा होगा तो आप मान के चल सकते हैं कि आपके एरिया में jio का फाइबर कनेक्शन जल्दी ऑन होने वाला है। अब इसके लिए दोस्तों आप चाहो तो जो भी नज़दीकी jio स्टोर होंगे उनके पास जा करके कंसल्ट कर सकते हैं। मैंने अपने एरिया में ऐसे ही कुछ किया था, मैं अपना आई चेकअप कराने गया था तो वहीं पर से मैं गुजर रहा था तो मैंने सोचा चलो पूछ लेते हैं और फॉर्चुनेटली उन्होंने एक नंबर दिया मुझे और मैंने उनसे बात किया, फिर सारा कुछ स्टेप्स हो चुका था। तो अगर ऐसा होता है तो आप ऐसा कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों वो जो भी बंदे होंगे वो पहले आपके घर पे आएंगे, आपसे आपका आधार कार्ड लेंगे और सारे प्रोसेस कर देंगे। वहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिया जाएगा दोस्तों कि आप चाहते हैं पंद्रह सौ वाला प्लान लेना या फिर ढाई हज़ार वाला प्लान लेना। पंद्रह सौ में क्या होगा कि कनेक्शन आपको लगा दिया जाएगा और साथ ही साथ एक राउटर भी दिया जाएगा। और अगर आप ढाई हज़ार वाला प्लान लेते हैं तो कनेक्शन तो लगेगा ही, राउटर तो मिलेगा ही, साथ ही साथ आपको फोर के सेटअप बॉक्स भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं कि जो डेढ़ हज़ार या ढाई हज़ार का जो आपने इफेक्टिवली प्लान लिया है उसमें कितना रिफंडेबल आपको देखने को मिलेगा। तो तीस दिन के अंदर अगर आप रिफंड के लिए जाते हैं तो पूरा पैसा आपको वापस मिल जाएगा। सारी चीज़ जो उन्होंने आपको दिए हैं, सेटअप बॉक्स या राउटर जो भी मिला है आपको, सब कुछ आपको रिटर्न करना होगा। पैसे आपके सेवन डेज में आ जाएंगे आपके बैंक अकाउंट में। और इन केस आप थर्टी डेज के बाद करते हैं तो 1000 इंस्टॉलेशन चार्ज आपका कटेगा। तो 1500 से 1000 कट जाएगा तो 500 रिफंड मिलेगा, और 2500 वाला प्लान अगर आप लेते हैं तो उसमें से 1000 कटता है तो 1500 मिलेगा। तो ये दो चीज़ को आपको थोड़ा सा क्लियर करके रखना है। मैंने सारी चीज़ कंफर्मेशन के साथ बताई है आपको। अब उसके बाद जो भी प्लान आपने सेलेक्ट किया, आपको अपना नंबर देना है, ओटीपी आ जाएगा, उसके बाद आप ओटीपी दे दो और उसके बाद सिंपली आप पेमेंट कर सकते हैं। मैंने तो ऑनलाइन पेमेंट कर दिया था फ़ोनपे के इस्तेमाल करके। तो इस तरीके से मेरा कनेक्शन के लिए जो भी एप्लीकेशन का प्रोसेस था वो कंप्लीट हो गया। उसके बाद दोस्तों मुझे दो दिन बताया गया था, बट फॉर्चुनेटली नेक्स्ट डे ही मेरे घर पे कनेक्शन वाले जो टेक्नीशियन थे वो विजिट करने आ गए थे। तो टोटल तीन बंदे आए थे और उनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा। थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए। इसके अलावा दोस्तों जो एरिया को विजिट करने के बाद बात आई वायर की, तो मैंने देखा और काफ़ी अच्छा मुझे ये भी लगा कि वायर की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली थी। उन्होंने बताया कि टोटल तीन तरीके के वायर आते हैं। अगर आप शॉर्ट डिस्टेंस में हैं, मतलब आपका घर के आसपास ही पोल है और वहीं पर से केवल आपको कनेक्शन दिया जाएगा, तो उस केस में आपको जो वायर रहेगा वो थोड़ा पतला वाला दिया जाएगा, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है तो वायर के टूटने के चांसेस कम रहेंगे। बट मेरे जहाँ पर मेरा घर है वहाँ पर से अराउंड आप बोल सकते हो कि 50 मीटर की दूरी पे पोल था जहाँ पर मेन कनेक्शन था, तो वहाँ से लाने में थोड़ा डिस्टेंस पड़ जा रहा था, तो इसकी वजह से मुझे वायर की क्वालिटी थोड़ी सी बेहतर मिली। तो ये चीज़ आप अपने जो भी टेक्नीशियन आएंगे उनसे बात करके करवा सकते हैं, और अगर चेंज हो सकता है वायर तो करवा लेना, अच्छी रहेगी बात। अदरवाइज़ छोटा डिस्टेंस है तो ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब जो मुझे वायर मिला था उसकी क्वालिटी मुझे ज़्यादा अच्छी इसलिए लगी क्योंकि उसके अंदर दोस्तों फाइबर वाला तो वायर है ही, साथ ही साथ सपोर्टिंग वायर भी है, जिसे मैं जनरली हमारे एरिया में आमतौर पर बोलते हैं जीआई वायर। तो जीआई वायर का सपोर्ट भी आपको मिलेगा, तो वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा रहता है। बट ठीक है, अगर आपको वाइट वाला भी मिलता है तो दिक्कत नहीं है, और इन केस अगर ब्लैक वाला भी मिल रहा है और उसके अंदर अगर जीआई वाला वायर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, शॉर्ट डिस्टेंस होगा तो कोई परेशानी नहीं होगी। और उसके बाद दोस्तों उन्होंने सारा वायरिंग वाला प्रोसेस किया। अब दो प्रोसेस होता है, एक एंड में आपको सबसे पहले जहां पर आपका मेन बॉक्स लगा हुआ है वहां पर जा कर के इन्होंने पूरी तरीके से वायर को अच्छे से अलाइन किया, जो भी उनका पावर मीटर होता है उसके थ्रू चेक किया, और उसके बाद जो भी जंक्शन था वहां पर से उन्होंने हब के थ्रू कनेक्शन दे दिया। अब उसके बाद दोस्तों उन्होंने पूरी तरीके से वायरिंग मेरे घर तक लाया, और जहाँ पर एंड एरिया था वहाँ पर थोड़ा सा कनेक्ट करने के लिए एक अलग टाइप का उनका एडाप्टर था जिसको उन्होंने लगाया कुछ इस तरीके से, जो कि आप देख सकते हैं। और फाइनली वायर पोल के थ्रू मेरे घर तक आ चुका था। यहाँ पर उन्होंने पूरी अच्छे तरीके से क्लिपिंग भी की है, जो कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर हम राउटर की अनबॉक्सिंग की बात करते हैं तो सिंपल आपको एक राउटर मिलता है जो कि डुअल बैंड को सपोर्ट करता है। यहाँ पर दो यूएसबी पोर्ट मिलते हैं और लैन पोर्ट भी आपको देखने को मिलता है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको दो केबल दिए गए हैं। पहला तो है लैन केबल जो कि आर जे के सपोर्ट के साथ आता है और साथ ही साथ एक टेलीफोन केबल भी दिया गया है जिसे हम आर जे इलेवन बोलते हैं टेक्निकली। इसके साथ साथ दोस्तों एक एडाप्टर भी मिलता है जो कि थ्री पिन सॉकेट के साथ आ रहा है। 12 वोल्ट आउटपुट के साथ आपको ये मिलता है और इसकी क्वालिटी भी मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली थी। साथ ही साथ दोस्तों फाइबर कनेक्टर वायर भी आपको देखने को मिलता है। अब ये वाला जो वायर होता है ये राउटर में पहले लगाया जाता है और कुछ इस तरीके से इसको गोल गोल घुमाया जाता है ताकि ये कटे नहीं, क्योंकि यार फाइबर ऑप्टिकल बहुत ही पतला होता है जो कि आप समझ सकते हैं। और उसके बाद ये राउटर को इन्होंने वॉल में माउंट कर दिया। अब उसके बाद दोस्तों जो फाइबर वायर आया था उसका नेक्स्ट एंड को इन्होंने हब बनाया, जो कि आपको मैं बताता हूँ कैसे इन्होंने किया, वो मैं आपको पूरी अच्छे से एक्सप्लेनेशन देता हूँ। इन्होंने सबसे पहले तो वायर को कट किया और उसके बाद आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा पतला वायर निकल के आया है, जिसके अंदर दोस्तों ये बेसिकली फाइबर ऑप्टिकल रहता है, जो कि आप समझ सकते हैं। और इस वायर को इन्होंने फिर प्रिसाइज कटिंग की। उसके बाद दोस्तों इन्होंने अल्कोहल सॉल्यूशन से इसे क्लीन किया। नेक्स्ट यहाँ पर से दोस्तों इन्होंने फाइबर पिन का जो कनेक्टर होता है उसको सेट किया। नेक्स्ट यहाँ पर पावर मीटर से रीडिंग लिया गया दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं लगभग 20 के आसपास आया, माइनस ट्वेंटी, और ये रेंज के अंदर है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर से व्हाइट बॉक्स को इन्होंने वॉल में माउंट किया। अब ये बेसिकली एक तरीके का हब क्रिएट ये लोग करते हैं, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्स्ट्रा वायर को ये व्हाइट बोर्ड में ही ये लोग घुमा करके रख देते हैं। फाइनल व्यू दोस्तों कुछ इस तरीके का दिखता है, जहां पर आप देख सकते हो कि जो वायर आया था पोल के थ्रू वो यहाँ पर है व्हाइट वाले में, साथ ही साथ उसी से एक येलो केबल आया है जो कि आप देख सकते हैं मेरे राउटर पे लग गया है। इसके बाद दोस्तों सिंपली हमें राउटर को पावर ऑन करना था और वहां पर के बाद दोस्तों हमारा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका था। तो इस तरीके से दोस्तों कनेक्शन खत्म हो गया और ये सारी चीज़ों को करने में लगभग सवा घंटे से डेढ़ घंटे लगे। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है, उन्होंने ये भी बताया कि अगर आप जो टीवी वाला कनेक्शन लेते हैं, यानी कि जो राउटर के साथ साथ 4K setup box लेते हैं, तो उसको भी कनेक्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि HDMI cable के थ्रू कनेक्ट होता है, फिर सारे चीज़ अपडेट ये सब किए जाते हैं, तो उसमें अराउंड 20-25 मिनट लग जाता है। तो अगर आप करवाना चाहते हैं तो वो अलग से आपको करवाना होगा, जो कि आप समझ सकते हैं। मुझे ऐसी कोई ज़रूरत नहीं थी, इस वजह से मैंने 1500 वाला ही प्लान को सेलेक्ट किया था। अब इसके बाद दोस्तों मुझे सिंपली अपना राउटर का पासवर्ड सेट करना था, तो उसके लिए मैं सिंपली माई jio ऐप में गया, सर्च किया और उसके बाद जो भी मेरा 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड था और 5 गीगाहर्ट्ज़ बैंड था, दोनों में मैंने पासवर्ड सेट करके यहाँ पर से ऐड कर लिया, जो कि आप देख सकते हैं। तो ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा स्मूथली रन किया, क्योंकि मैंने और भी ब्रॉडबैंड कनेक्शन इस्तेमाल किया। जब मैं कोलकाता पे रहता था तो वहाँ पर दो तीन अलग अलग ब्रॉडबैंड मैंने यूज़ किया था, तो उस पर आईपी सेट करना होता था, बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब होता था। बट यहाँ पर एज सच कुछ नहीं था, सिंपली ऐप में आप जाइए और सब कुछ आप कर सकते हैं। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप कनेक्शन लेते हैं तो एक आपको पीएनटी नंबर भी दिया जाता है, जिसे आप चाहो तो पीएनटी के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हो। अदरवाइज आप चाहो तो अपने स्मार्टफोन में जो jio कॉलिंग ऐप होता है उसके ज़रिए आप चाहो तो इसको एक्टिवेट भी कर सकते हैं। बस केवल ओटीपी के थ्रू आपको वेरीफाई करना होता है और एक नंबर आपको दिया जाता है। उससे फ़ायदा क्या होता है कि अगर आप डायरेक्टली वाईफाई से कनेक्टेड हो, जो कि आपका गीगा फाइबर है उसके थ्रू कनेक्टेड है, और अगर आप उस ऐप के ज़रिए किसी को भी कॉल करते हैं तो जो नंबर आपको प्रोवाइड किया गया है उसके थ्रू कॉल जाता है, आपको फ्री में देखने को ये चीज़ मिलता है। तो जब भी आप रिचार्ज कराओगे, जैसे तो आपको पहले मंथ फ्री मिलता है, लेकिन उसके बाद भी अगर आप रिचार्ज करोगे तो कॉल कर पाओगे, कॉलिंग भी आएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो एक एडिशनल नंबर आपको दिया जाता है जिसका आप चाहो तो उपयोग कर सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों उन्होंने बोला कि आप स्पीड टेस्ट कर लो, तो मैंने सोचा चलो देखते हैं 150 एमबीपीएस ये लोग क्लेम करते हैं मिलता है या फिर नहीं। तो मैंने टेस्ट किया, मुझे काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिली। मैं जब पहली दफ़ा टेस्ट किया था तो 140 मिल रहा था, काफ़ी दफ़ा टेस्ट किया तो 145, 150s में भी कई बार गया है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। देखेंगे लॉन्ग रन में और क्या होता है, मैं आपको अपने सोशल मीडिया के थ्रू अपडेट करके बता दूंगा। अब इसके साथ साथ दोस्तों काफ़ी लोग सोचते हैं कि कितना ज़्यादा नेटवर्क ड्रॉप होता है या फिर नहीं, तो लगभग दो दिन से ज़्यादा का मुझे एक्सपीरियंस मिल चुका है। मैं अपने एक्सपीरियंस के थ्रू आपको इतना बोल सकता हूँ कि एज सच मुझे कोई ज़्यादा डाउन देखने को नहीं मिला, ओवरऑल स्पीड अच्छा था। तो यहाँ पर दोस्तों ये सारी चीज़ों को देखते हुए मैं आपको इतना तो बोल सकता हूँ कि फ़िलहाल के लिए इनका जो इंस्टॉलेशन था, जो ओवरऑल ये जो टेक्नीशियंस आए थे उनका जो आ, मतलब बोलचाल था और जिन्होंने ये सारे इंस्टॉलेशन किया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मतलब फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ मैं इस चीज़ को लेकर के। तो अगर आप भी लगवाना चाहते हैं तो लगवा सकते हैं। और इस वीडियो को बनाने के लिए कोई jio वालों ने पैसे नहीं दिए हैं यार, ऐसा मत सोचना। जस्ट एज एन मतलब एक्सपीरियंस मैं हूँ तो मैंने सोचा आपको बता देता हूँ, क्योंकि आप में से काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट किया था। तो अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो। और एक दो तीन चीज़ और मैं आपको बताता हूँ। आ, मुझे jio वालों ने ये भी बताया कि अगर आप अपना राउटर को अच्छे से रखते हैं और उसका बॉक्स को भी रखते हैं और इन केस कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो लाइफ टाइम आपको वारंटी मिलता है। मुझे तो ऐसा बताया गया एंड I hope कि ऐसा ही कुछ हो। कोई अगर सॉफ्टवेयर इशू आएगी या फिर इंटरनल प्रॉब्लम आएगी तो वो लोग आकर के आपको रिप्लेसमेंट दे करके जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन हाँ, फिजिकल डैमेज में कोई भी आपको एक्सचेंज ये सब नहीं मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों एक बार मैं आपको दोबारा से याद दिला देता हूँ, चाहे आप 1500 वाला प्लान ले रहे हो या 2500 वाला प्लान ले रहे हैं, 30 डेज़ का आपको ट्रायल देखने को मिलता है। 30 डेज़ के मतलब बीच में अगर आप कनेक्शन को रिटर्न कराना चाहते हैं तो आपको पैसे पूरे मिलेंगे, अदरवाइज एक हज़ार रुपया कट के आपको मिलेगा। तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों थर्टी डेज़ के बाद आपको 150 फिफ्टी एमबीपीएस का जो प्लान फ्री में मिला है उसके बाद आपको रिचार्ज कराना होगा। तो जितने का भी प्लान आप रिचार्ज कराते हैं, जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं, सारे यहाँ पर टैक्स के साथ नहीं है, आपको 18% का टैक्स एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अब मैं कौन सा प्लान रिचार्ज करवाने वाला हूँ वो तो मैं एक महीने के बाद सोचूंगा, बट फिर भी मैं जहाँ तक मेरे यूजर्स के हिसाब से मैंने सोचा है 399 वाला प्लान को पहले ट्राई करेंगे, अगर वो एनफ होगा तो उसके साथ कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज फिर 699 वाला प्लान को सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपके घर में ऑलरेडी स्मार्ट टीवी है तो I will recommend कि आप डेढ़ हज़ार वाला ही प्लान लो, क्योंकि अगर आपके घर में स्मार्ट टीवी है तो डायरेक्टली वाईफाई से कनेक्ट करो और उसके बाद यूट्यूब या हॉटस्टार या जो भी आपको देखने हैं आराम से देखो।
लेकिन अगर आपका स्मार्ट टीवी नहीं है, लेकिन हाँ आपके पास एलईडी टीवी है जहाँ पर एचडीएमआई का सपोर्ट है, तो फिर आप 4K सेटअप बॉक्स के साथ भी जा सकते हैं। सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप में से काफ़ी लोग ये भी पूछोगे कि यार जो डिस्क का कनेक्शन होता है जिसमें हमें बहुत सारे चैनल्स देखने को मिलते हैं, क्या वो मिलेंगे या फिर नहीं? तो एज ऑफ नाउ कोई भी ऐसा अपडेट नहीं है कि आपको सब कुछ फ्री मिलेगा। लेकिन हाँ, 4K सेटअप बॉक्स आप लेते हैं तो वहाँ पर jio लाइव टीवी देखने को मिलता है, जहाँ पर कुछ कुछ सेलेक्टेड चैनल्स हैं जो बहुत ही रेयर हैं, मतलब बहुत ही कम वाले हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन सारे अच्छे वाले नहीं मिलते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। हो सकता है कि फ्यूचर में कुछ ऐसा हो, बट एज ऑफ नाउ आज जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ 2020 में दिसंबर के महीने में ऐसा कुछ अपडेट नहीं है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फ्यूचर में कोई अपडेट आएगा तो मैं कोशिश करूँगा कि एक वीडियो के थ्रू आपको सब कुछ बता दूँ। तो यही सारा चीज़ था दोस्तों मेरा एक्सपीरियंस, मैंने आपको हर एक चीज़ बता दिया और आई होप कि इस वीडियो के जरिए आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। और मुझे नहीं लगता है कि यूट्यूब में इतना ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ कोई वीडियो होगा। तो यार इस बात पे वीडियो को लाइक कर देना अगर नहीं किया है तो, और कोई भी डाउट है तो कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा कि आपका रिप्लाई जल्द से जल्द दूं। मेरी एरिया में रहते हो आप तो जा करके लगवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जो भी प्रोसेस है वो मैंने आपको सब कुछ बता दिया। तो चलो यार इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.